दोस्तों, Sanjeev Kumar की सबसे पहली मूवी 1960 में आई थी। ये फिल्म थी हम हिंदुस्तानी। इस फिल्म में सुनील दत्त, आशा परेख, Sanjeev Kumar और जॉय मुखर्जी थे। इस फिल्म में Sanjeev Kumar ने इंस्पेक्टर का किरदार निभाया था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई। फिर इसके चार साल बाद यानी कि 1964 में Sanjeev Kumar की दूसरी मूवी आई आओ प्यार करें। इस फिल्म के लीड रोल में जॉय मुखर्जी, सायरा बानू और Sanjeev Kumar थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई। फिर इसके बाद 1965 में Sanjeev Kumar की निशान मूवी आई। इस फिल्म में Sanjeev Kumar, प्रेम चोपड़ा और नजीमा थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद 1966 में Sanjeev Kumar की बादल मूवी आई। इस फिल्म में Sanjeev Kumar, विजय लक्ष्मी और शेख मुख्तार थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई। फिर इसी साल Sanjeev Kumar की हुस्न और इश्क मूवी आई। इस फिल्म में Sanjeev Kumar के साथ इंदिरा बंसल और जीवान थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इसी साल में ही Sanjeev Kumar की कलापी मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, पद्मा रानी, अरुणा ईरानी और नूतन थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित। इसी साल पति पत्नी मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, मुमताज और महमूद थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई। इसके बाद इनकी स्मगलर मूवी आई। ये एक क्राइम एक्शन मूवी था। इसमें Sanjeev Kumar, शेख मुमताज और कुमकुम लीड रोल में थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई। इसी साल के आखिर में इनकी अली बाबा और चालीस चोर मूवी आई। इसमें हमें नजर आए Sanjeev Kumar, वीना और एस एन थिलापति और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई। फिर इसके बाद 1967 में इनकी गुनहगार मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, कुमकुम, शेख मुख्तार और मदन पुरी थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी नौनिहाल मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar और बलराज साहनी थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित रही। फिर इसके बाद 1968 में इनकी आशीर्वाद मूवी आई। इसमें अशोक कुमार, Sanjeev Kumar और सारिका थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। फिर इसके बाद इसी साल में इनकी अनोखी रात मूवी आई। ये एक क्राइम ड्रामा मूवी था। इस फिल्म में Sanjeev Kumar, जाहिदा हुसैन और तरुण बोस थे। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी गोरी मूवी आई। इसमें सुनील दत्त, Sanjeev Kumar, मुमताज और नूतन थी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। फिर इसके बाद मूवी आई राजा और रंग। इस फिल्म में Sanjeev Kumar के साथ निरूपा रॉय लीड रोल में थी और ये फिल्म हिट साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी साथी मूवी आई। इसमें जितेंद्र कुमार, विजयंती माला, सिमी गरेवाल और Sanjeev Kumar थे। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी शिकार मूवी आई। इसमें धर्मेंद्र, आशा परेख और Sanjeev Kumar थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। फिर इसके बाद इसी साल के आखिर में इनकी संघर्ष मूवी आई। इसमें दिलीप कुमार, Sanjeev Kumar, विजयंती माला और बलराज साहनी थे। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करार दिया गया। फिर इसके बाद 1969 की शुरुआत में Sanjeev Kumar की चंदा और बिजली मूवी आई। इस फिल्म में पद्मिनी, सचिन पिलगांवकर और Sanjeev Kumar थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद Sanjeev Kumar की उस रात के बाद मूवी आई। ये एक थ्रिलर क्राइम मूवी था। इसमें Sanjeev Kumar, तनुजा, मदनपुरी और शैलेश कुमार थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद फिल्म आई धरती कहे पुकार के। इसमें Sanjeev Kumar, जितेंद्र और नंदा थी और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। इसके बाद इनकी फिल्म आई गुस्ताखी माफ। इसमें सुजीत कुमार, तनुजा और Sanjeev Kumar थे और इस फिल्म को एवरेज करार दिया गया। इसके बाद फिल्म आई इंसाफ का मंदिर, इसमें नंदिरा, तरुण, स्नेहालता और Sanjeev Kumar थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एबव एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी जीने की राह मूवी आई। इसमें जितेंद्र, तनुजा और Sanjeev Kumar थे और ये फ़िल्म भी एबव एवरेज साबित हुई। इसके बाद इनकी ज्योति मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, नवीदत्ता और अभी भट्टाचार्य थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी सच्चाई मूवी आई। इसमें शम्मी कपूर, Sanjeev Kumar और साधना थी और ये फ़िल्म भी फ्लॉप साबित हुई। इसके बाद इसी साल के आखिर में इनकी सत्यकाम मूवी आई। इसमें धर्मेंद्र, शर्मिला टैगोर और Sanjeev Kumar थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद 1970 की शुरुआत में इनकी बचपन मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, कस्तो मुखर्जी और तानिया लीड रोल में थी। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर हिट करार दिया गया। इसके बाद इनकी दस्तक मूवी आई। इस मूवी की लीड रोल में Sanjeev Kumar, रेहना सुल्तान, शकीला बानो और अनवर हुसैन थे। ये मूवी बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद इनकी गुनाह और कानून मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, कुमकुम और पृथ्वीराज कपूर थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। इसके बाद इनकी इंसान और शैतान मूवी आई। इस फ़िल्म में Sanjeev Kumar, शेख मुख्तार और अरुणा ईरानी थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इसी साल में इनकी खिलौना मूवी आई। इसमें जितेंद्र, मुमताज़ और Sanjeev Kumar थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट करार दिया गया। इसके बाद इनकी माँ का आंचल नाम की मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, अंजना मुमताज़, लीना मिश्रा और अभि भट्टाचार्य थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी a night in Calcutta movie आई। इसमें सिमी गर्वेल, मास्टर भगवान और Sanjeev Kumar थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर डिजास्टर साबित हुई। फिर इसके बाद 1971 में Sanjeev Kumar की अनुभव मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, तनुजा और दिनेश ठाकुर थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बिलो एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद Sanjeev Kumar की एक पहेली मूवी आई। इसमें फिरोज खान, तनुजा और Sanjeev Kumar थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी कंगन मूवी आई। इसमें अशोक कुमार, Sanjeev Kumar, माला सिन्हा और जीवन थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसके बाद इनकी मन मंदिर मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, वहीदा रहमान, स्वदेश कुमार और अरुणा ईरानी थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर हिट साबित हुई। इसी साल के आखिर में इनकी पारस मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar के साथ रेखा गुलजार, फरीदा जलाल और शत्रुघ्न सिन्हा थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद 1972 के शुरुआत में इनकी परिचय मूवी आई। इसमें जितेंद्र, जया बच्चन, प्राण और Sanjeev Kumar थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित। इसी साल इनकी कोशिश मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, जया बच्चन और असरानी लीड रोल में थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर हिट करार दिया गया। फिर इसके बाद इसी साल इनकी रिवाज मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, माला सिन्हा और शत्रुघ्न सिन्हा लीड रोल में थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। इसी साल Sanjeev Kumar की सबसे बड़ा सुख मूवी आई। इस फ़िल्म में असरानी, विजय अरोड़ा और Sanjeev Kumar थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी सीता और गीता मूवी आई। इसमें हेमा मालिनी, धर्मेंद्र और Sanjeev Kumar लीड रोल में थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित हुई। फिर इसके बाद इसी साल के आखिर में इनकी सुबह शाम मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, मोहम्मद अली फरदीन और वहीदा रहमान थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। फिर इसके बाद साल 1973 में इनकी अग्नि रेखा मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, सराडू और बिंदु देसाई थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बिलो एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी अनामिका मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, जया बच्चन और ए के हंगल लीड रोल में थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद इनकी अनहोनी मूवी आई। इस फ़िल्म के लीड रोल में लीना चंदावरकर, Sanjeev Kumar और जानकी दास मेहरा लीड रोल में थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी दूर नहीं मंजिल मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, प्रदीप कुमार और मूर्ति रॉय लीड रोल में थी। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद उनकी मनचली मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar के साथ लीना चंदावरकर और निरूपा रॉय लीड रोल में थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित हुई। फिर इसके बाद इसी साल के आखिर में इनकी सूरज और चंदा मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, सुजीत कुमार और श्याम लीड रोल में थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। फिर इसके बाद साल 1974 में इनकी कुआरा बाप मूवी आई। इस फ़िल्म में महमूद, भारती, भूषण तिवारी और Sanjeev Kumar थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद Sanjeev Kumar की आपकी कसम मूवी आई। इस फ़िल्म में मुमताज़, राजेश खन्ना और Sanjeev Kumar थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सेमी हिट साबित हुई। इसी साल में इनकी अर्चना मूवी आई। इसमें माला सिन्हा, Sanjeev Kumar, स्नेहा लता और ओम प्रकाश थे। इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी चौकीदार मूवी आई। इस फ़िल्म में Sanjeev Kumar, शर्मिला टैगोर और योगिता बाली थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई। इसके बाद इनकी दावत मूवी आई। इसमें सतीश कौल, सरिता, दिलीप दत्त और Sanjeev Kumar थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी ईमान मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, लीना चंदावरकर और जोनी वॉलकर थे। इस फ़िल्म को बिलो एवरेज करार दिया गया। फिर इसके बाद इनकी मनोरंजन मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, शम्मी कपूर, जीनत अमान लीड रोल में थी। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। इसके बाद इनकी नई दिन नई रात मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, जय बच्चन, फरीदा जलाल और ओम प्रकाश थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। फिर इसके बाद इसी साल के आखिर में इनकी शानदार मूवी आई। इसमें Sanjeev Kumar, शर्मिला टैगोर और विनोद मेहरा थे और इस फ़िल्म को बॉक्स ऑफ़िस पर एबव एवरेज करार दिया गया। इसके बाद 1975 की शुरुआत में इनकी मौसम मूवी आई। इस फ़िल्म के लीड रोल में शर्मिला टैगोर, Sanjeev Kumar और ओम सिंह पुरी थे। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट साबित हुई। फिर इसके बाद इनकी फरार मूवी आई। इसमें अमिताभ बच्चन, Sanjeev Kumar, शर्मिला टैगोर और उमा दत्ता थी और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित हुई। फिर इसके बाद इनके करियर की सबसे बड़ी फ़िल्म शोले मूवी आई। इस फ़िल्म में अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, अमजद खान, हेमा मालिनी और Sanjeev Kumar लीड रोल में थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई।